Hello students, welcome to Dayal Academy. इस वीडियो में हम 16th and 17th century English drama unit 1 doctor Faustus का Act 3, Scene 2 शुरू करने वाले हैं। आई होप अभी तक आप लोगों ने doctor Faustus पर बेस्ड क्वेश्चंस जो हमने शेयर किए हैं उन पर नज़र डाली होगी और आपको एहसास हुआ होगा कि इन डेप्थ नॉलेज होना कितना ज़रूरी है। तो आए इसी के साथ हम सीन 2 शुरू करते हैं। हम बिल्कुल वहीं से शुरू करेंगे जहां पर हमने लास्ट वीडियो में एंड किया था। पोप एड्रियन के कहने पर doctor Faustus और Mephistopheles, who are disguised as two cardinals, ये फटाफट वहां से ब्रूनो को ले जाते हैं और उसके क्राउन को भी साथ में ले जाते हैं। अब इनका प्लान ये था कि ब्रूनो को रेस्क्यू करना है, बचाना है, तो मेफिस्टोफिलीज फटाफट ब्रूनो को वहां से दूर ले जाते हैं और अब doctor Faustus पोप एड्रियन का जो सेलिब्रेटरी फीस है उसे अटेंड करना चाहते हैं और इसके लिए वो स्पेशल डिमांड करते हैं मेफिस्टोफिलीज से। वो कहते हैं, make me invisible Mephistopheles, I want to see what happens to the cardinals whose place we took earlier. I wonder what Pope Adrian will do to them. यानी जिन दो कार्डिनल्स की जगह पर Faustus और मेफिस्टोफिलीज भेस बदलकर पोप के पैलेस में चेंबर में आए थे और ब्रूनो को ले जाते हैं, अब doctor Faustus देखना चाहते हैं कि जब असली वाले कार्डिनल्स पोप के सामने आते हैं तो उन पर क्या बीतती है, और इसीलिए doctor Faustus ने मेफिस्टोफिलीज को बोला है कि मुझे इनविजिबल बना दो। तो पोप एड्रियन के जो गेस्ट हैं फीस के लिए वहां पर आना शुरू कर देते हैं, इकट्ठे होना शुरू कर देते हैं। इतने में जो असली वाले कार्डिनल्स हैं वो फाइनली पोप के पैलेस में और चेंबर में आ जाते हैं। तो इस सीन में पूरी कॉमेडी भरी हुई है। आप देखें आप इसे कैसे अप्रिशिएट कर पाते हैं, क्योंकि इसी पर बेस्ड क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। This is not the first scene जिसमें कॉमेडी हो रही है, इससे पहले भी हमने एक आधा सीन डिस्कस किया है, लेकिन इसमें मेजर कॉमेडी है। देखें जो दो कार्डिनल्स हैं उनमें से एक कार्डिनल पोप को कहता है, Would you like to know what the Senate has decided to do with Bruno? क्या आप जानना चाहते हैं कि सेनेट का क्या डिसीजन है कि ब्रूनो के साथ क्या किया जाए?
तो ये सुनते ही पोप एड्रियन के फेस पर एक एक्सप्रेशन आता है कि भाई ये क्या वाहियात सवाल पूछा इसने। वो कहते हैं What are you talking about? तुमने मुझे अभी तो बताया कि सेनेट का डिसीजन ये है कि ब्रूनो और जर्मन एम्परर दोनों को पनिश किया जाना चाहिए, और मैंने तुम्हें ये बोला था कि ब्रूनो को ले जाओ, इसे प्रिजन में डाल दो और अपना डिसीजन मैं कल सुनाऊंगा कि ब्रूनो के साथ क्या किया जाना चाहिए। अब वो बेचारे जो कार्डिनल्स हैं उन्हें पता ही नहीं है कि उनकी जगह पर doctor faustus और मेफिस्टोफेलीज उन्हीं के भेस में डिस्गाइज एज देम वहां पर ऑलरेडी आ चुके हैं, ब्रूनो को लेके जा चुके हैं, उन्हें इस बारे में कुछ नहीं पता। वो बेचारे हैरान परेशान हैं। वो कहते हैं but we haven't said anything, हमने तो कुछ ऐसा बोला ही नहीं। और ये सुनते ही किंग रेमंड को गुस्सा आ जाता है। वो कहता है डोंट डिनाई इट, अपनी बात से मुकरो मत, मैं वहीं पे था, मैंने सुना था तुमको पोप एड्रियन को बोलते हुए कि सिनड ने ये डिसाइड किया है ब्रूनो को पनिश किया जाए, और मैंने देखा तुम्हें ब्रूनो को तुम लोग अपने साथ में लेकर गए, उसका क्राउन भी ले गए। अब वो बेचारे कार्डिनल्स को पता ही नहीं है कि चल क्या रहा है। वो कहते हैं you are mistaken my lord, आपको शायद भुलेखा लग रहा है। इतने में पोप एड्रियन को भी गुस्सा आ जाता है। वो कहते हैं ले जाओ इन दोनों को, इन दोनों को भी प्रिजन में डाल दो। अगर ये दोनों नहीं बताते कि ब्रूनो कहाँ पर है, ये ब्रूनो को कहाँ पर लेके गए हैं और ब्रूनो का क्राउन कहाँ पर है, इन दोनों पापियों को मार दिया जाए। तो जैसा पोप एड्रियन कहते हैं वैसा ही होता है। इसके बाद पोप एड्रियन ने जो फीस्ट ऑर्गेनाइज किया है उसके लिए वो आगे बढ़ते हैं, अब खाना पीना शुरू करते हैं। अब यहाँ पर doctor faustus पोप को बहुत परेशान करते हैं। पहली बात, doctor faustus यहाँ पर इनविजिबल हैं, पूरे चेंबर में, पूरे कमरे में वो घूम रहे हैं, नोबडी कैन सी हिम, और ये पूरे पूरे एंजॉय करने के मूड में हैं। जैसे ही पोप एड्रियन कुछ खाना चाहते हैं, हाथ में कुछ पकड़ते हैं, मुंह की ओर लेके जाते हैं, वहीं पर doctor faustus उनके हाथ से वो चीज़ छीन लेते हैं और पोप एड्रियन को लगता है कि भाई कोई इनविजिबल हैंड है, कोई ऐसा हाथ जो मैं देख नहीं पा रहा हूं, वो मेरे हाथ से खाने की चीजें छीन रहा है। एक बार होता है, दो बार होता है, तीन बार होता है। फाइनली जब वो वाइन का ग्लास उठाते हैं तो doctor faustus जो इनविजिबल हैं वाइन का ग्लास भी छीन लेते हैं। तो जाहिर सी बात है वहां पर अफरा तफरी मच जाती है और इसी फ्रस्ट्रेशन में पोप एड्रियन की जो लैंग्वेज है वो आपको चेंज होती हुई यहाँ दिखेगी। वो कहते हैं villains, why speak you not? Who snatched the meat from me? My wine gone too?
Ye lubbers, look about and find the man that doth this villainy, or by our sanctitude you all shall die. जैसे एग्जाम्पल के तौर पर जब क्लासरूम में कुछ होता है और टीचर सभी स्टूडेंट्स को कहती है कि भाई बताओ किसने किया, अगर नहीं बताओगे तो सभी को पनिश किया जाएगा। तो यहाँ पर पोप एड्रियन कहते हैं कि तुम लोग बताओ तुम में से कौन था जो ये मजाक, ये गंदा मजाक मेरे साथ कर रहा है, ये बदतमीजी किसने की है बताओ, नहीं बताओगे तो तुम सबको मार दिया जाएगा। इतने में एक प्रीस्ट जो आर्च बिशप है वो कहता है I think there is a ghost at the feast. मुझे लगता है यहाँ पर किसी की आत्मा भटक रही है और हो सकता है ये एक ऐसे इंसान की हो जो मर गया है लेकिन उसको अभी शांति नहीं मिली है, तो मुझे लगता है कि वो यहाँ पर आपके आशीर्वाद के लिए आया है, इसकी जो आत्मा है वो आपकी ब्लेसिंग्स के लिए आई है। तो पोप कहता है हाँ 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 बिल्कुल हो सकता है। वो फटाफट कुछ प्रीस्ट को ऑर्डर करते हैं कि भाई इस भटकी हुई आत्मा के लिए प्रेयर्स की जाएं ताकि इसको शांति मिल सके। और अभी ऐसा कर ही रहे होते हैं कि doctor faustus अचानक से पोप एड्रियन के कान पर बजाते हैं। doctor faustus इतना जोर से पोप एड्रियन के कान पर बजाते हैं कि पोप एड्रियन एकदम से जंप कर कर टेबल से खड़े हो जाते हैं और अपना कान पकड़ने लगते हैं, क्योंकि doctor Faustus struck a hard blow at the Pope's ear. बहुत जोर से बजाते हैं उनके कान पर। तो पोप एड्रियन को बहुत गुस्सा आ रहा है इस समय। He is furious at the insult कि ऐसा कौन है जिसने मेरे साथ ये बदसलूकी की है। गुस्से में कहते हैं आई कर्स दिस सोल, जिसने भी मेरे साथ ये किया है, ये जो भटकी हुई आत्मा तुम लोग बता रहे हो, मैं इस सोल को श्राप देता हूं। मेफिस्टोफिलीज doctor faustus को कहता है, doctor faustus अब आप क्या करोगे? पोप ने प्रीस्ट को ऑर्डर किया है कि आपको श्राप दिया जाए, and they will be doing it with the bell, book and candle. तो देखने में, आ, फ्रायर्स वहां पर आते हैं, ये पढ़ना शुरू कर देते हैं कि curse be he that stole his holiness meat from the table, that struck his holiness a blow on the face. यानी उस आत्मा को हम श्राप देते हैं जिसने पोप एड्रियन का मजाक बनाया, उनको मारा।
उनके हाथ से वाइन का ग्लास छीना, उनके हाथ से खाने का सामान छीना, हम उसे श्राप देते हैं। अभी ये सब चल ही रहा होता है कि doctor faustus और मेफिस्टोफिलीज इन फ्रायर्स को मार मार कर वहां से भगा देते हैं, क्योंकि ये दोनों इनविजिबल हैं, they can do literally anything. और ना केवल मार के भगाते हैं बल्कि फायर वर्क्स भी फेंकते हैं। जैसे आप जानते हैं फायर वर्क्स जिसमें एक्सप्लोजन होता है, तो ऐसा उनको डरा के भगाते हैं कि ये सीन यहीं पर खत्म हो जाता है। इसके बाद Act 3 का Scene 3 है। ये बहुत छोटा सा सीन है जिसमें रॉबिन और डिक एक ट्रिक प्ले करते हैं एक विंटनर पर, यानी कि एक वाइन मर्चेंट पर। अब हुआ क्या है, ये लोग वाइन पीने वहां पर जाते हैं और वहां से एक वाइन का ग्लास चुरा लेते हैं। तो वो बेचारा वाइन मर्चेंट इनसे पूछता है कि भाई तुमने चुराया है क्या, बताओ किसके पास है। लेकिन रॉबिन और डिक उसको पागल बनाते हैं, कहते हैं हम तुमको चोर लगते हैं क्या, क्या हम तुम्हें वाइन गॉबलेट चुराने वाले लगते हैं। तो वो जो वाइन मर्चेंट है इन दोनों को एक एक करके चेक करना शुरू कर देता है। लेकिन ऑब्वियसली जैसे पहले अगर रॉबिन को चेक किया तो रॉबिन ने फटाफट वो वाइन गॉबलेट या ग्लास डिक को पकड़ा दिया। अब ऐसे ही उसको चेक किया तो उसने रॉबिन को पकड़ा दिया। तो ऐसे ही ये उसको पागल बनाते हैं। और लास्ट में इनके दिमाग में पता नहीं क्या आता है कि ये मेफिस्टोफिलीज को बुला लेते हैं। ये मैंने पहले भी आपको बताया था कि ये सिलसिला शुरू हुआ था doctor faustus से। doctor faustus का जो सर्वेंट है वैगनर, उसने भी एक आध मैजिकल ट्रिक सीख ली है, या वो जो मैजिकल बुक है जिसमें तंत्र मंत्र लिखे हुए हैं जिनके उच्चारण से डेविल्स अपीयर हो जाते हैं, ये काम वैगनर ने भी शुरू किया। लेकिन वैगनर ने doctor faustus की तरह कोई इतना बड़ा एग्रीमेंट नहीं किया डेविल से कि 24 साल के बाद तुम मेरी आत्मा ले जाना। ये छोटे-मोटे मजाक करते हैं और आगे वैगनर से ये चीज रॉबिन तक पहुंच गई कि रॉबिन ने उसकी संगत में रहकर doctor faustus की एक मैजिकल बुक चुरा ली है। और यहाँ पर एक बार फिर वो डेविल को बुलाता है, मेफिस्टोफिलीज को बुलाता है हेल्प के लिए, क्योंकि यहाँ पे मामला ये है कि वो जो वाइन मर्चेंट है उसने इन पर इल्जाम लगाया है कि तुमने मेरा एक वाइन गॉबलेट चुराया है। मेफिस्टोफिलीज इनके बुलाने पर आ तो जाता है, लेकिन इतना इरिटेट होता है इस चीज से कि भाई तुमने मेरे काम में इंटरप्शन किया, मैं अपना काम कर रहा था। मेफिस्टोफिलीज का काम है कि 24 साल तक ये doctor faustus को सर्व करेंगे तो मेफिस्टोफिलीज कहता है कि you interrupted to my duties. तो बहुत गुस्सा आता है मेफिस्टोफिलीज को। वो क्या करता है, डिक को एक एप में बदल देता है, यानी एक बंदर में बदल देता है। और ये देखकर रॉबिन हंसने लगता है, अरे वाह, इसको बंदर बना दिया, अच्छा किया, अच्छा किया, अब मैं इसको लेके लोगों को ट्रिक्स दिखाया करूंगा। तो मेफिस्टोफिलीज कहता है हाँ बिल्कुल, तुम ट्रिक्स दिखाना, मैं तुमको एक कुत्ते में बदल देता हूँ और तुम इसको कैरी करके लेके जाना। तो ऐसा ही मेफिस्टोफिलीज करता है। He transforms Robin into a dog and Dick into an ape. तो ये बहुत छोटा सा सीन है। इसके बाद नेक्स्ट एक्ट शुरू होने से पहले हमें कोरस ये बताता है कि Faustus एंड मेफिस्टोफिलीज ये दोनों विटनबर्ग वापस आ जाते हैं। ये जो लेंदी वर्ल्ड टूर पर ये गए थे, जहां पर इन्होंने रोम में काफी ट्रिक्स दिखाई, पोप को परेशान किया, ब्रूनो को रेस्क्यू किया, तो फाइनली यहां से वापस वो विटनबर्ग आ जाते हैं। doctorfaustus के फ्रेंड्स उन्हें दोबारा देखकर बहुत खुश होते हैं and they are astonished at his new knowledge. और doctorfaustus की जो रेपुटेशन है एज अ लर्नेड मैन ये बढ़ती चली जाती है और इवेंचुअली पूरी जर्मनी में doctorfaustus फेमस हो जाते हैं। और इसी के चलते जो जर्मन एम्परर हैं चार्ल्स द फिफ्थ, इनको भी doctorfaustus के बारे में पता लगता है कि इतना एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मैन जो ऐसी ट्रिक्स दिखाता है, ऐसी इनमें मैजिकल पावर्स हैं, ये doctorfaustus के लिए मैसेज भेजते हैं इनवाइट करने के लिए कि आप हमारे यहाँ पर आएं। तो as you can predict, next act जो कि Act 4 होने वाला है, उसके पहले सीन में हम यही डिस्कस करेंगे कि जब doctorfaustus German emperor Charles the fifth के पास जाते हैं, वहां पर क्या कुछ करके दिखलाते हैं, इस बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो guys, this is it for this video. If you like the video, please share it with your friends and subscribe to our channel, and thank you for watching.